बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। याद करो सुख हासिए के के याद करो सुख पाल, के याद करो तले मोहल के। हाय हाय अजुना बदलत हाल, हाय हाय अजुना बदलत हाल। नहरे मोहलों में सुख नहरों का अलेखे, सब ऊपर मोहलात। कई मिली कई जुदियाँ, तरफ चारों चली जात, तरफ चारों चली जात। सुख नहरों का अलेखे। अक्षरातीत प्रियतम धामधनी श्री राज्य के असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्यवाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम अध्ययन चिंतन करते आ रहे हैं, जिसमें अब तक बाईसवीं प्रकरण तक की चौपाइयों को चिंतन किया। अब अभी के इस सत्र में तेईसवें प्रकरण को हम प्रारंभ करने जा रहे हैं, जिसमें जवीर का नहर जो रंग महल के चारों तरफ तीसरा परिक्रमा के रूप में विद्यमान है। जवेर की नहर की शोभा इससे पूर्व कक्षा में यह बाईसवीं प्रकरण जिसमें हौज कौशर तालाब का वर्णन किया है, इसके साथ साथ में अंतिम चरण में किया गया था। अब उसी शोभा को महामती प्राणनाथ जी यह तेईसवें प्रकरण में जिस तरह से चिंतन करा रहे हैं, तो हम सीधा चौपाई के माध्यम से ही देखेंगे। तो प्रारंभ करते हैं तेईस प्रकरण का प्रथम चौपाई से। तो चौपाई को देखें।
सुख नहरों का अलेखे सब ऊपर मोहलात, कई मिली कई जुदियां तरफ चारों चली जात। तो कहा सुख नहरों का अलेखे, नहरों मतलब यह जवेर की नहर जिसकी शोभा जहाँ की सुख अलेख है, जो लिखने में नहीं आता है। सब ऊपर मोहलात, सब में महलाते शोभायमान है। तो महलों की शोभा किस तरह से विद्यमान है, तो ये हम चर्चनी के माध्यम से अध्ययन करके आए हैं और इससे पूर्व कक्षा में भी उसको सारांश रूप में चिंतन किया। जैसे कि जवेर की नहर की हद साढ़े चार लाख कोस, जिसको पचास हजार पचास हजार में सर्वप्रथम नौ खंड में नौ भाग में विभाजन किया। उसमें भी एक भाग में फिर तीन हिस्सा किया गया। मध्य के हिस्सा में भोम भर ऊंचा चबूतरा उठाकर उसके ऊपर महलों की शोभा है। तो ये चार पहल वाला चबूतरा हो, आठ पहल वाला हो, इसी क्रम से क्रमशः चौसठ पहल, फिर क्रमशः उतरते हुए चार पहल तक की शोभा। तो इन चबूतरा के ऊपर महलों की शोभा है। तो महलों की दो हार है प्रत्येक चबूतरा में, बीच में थंब का हार है, फिर भीतरी हार महल से भी भीतर थंब, फिर मध्य में चबूतरा, चबूतरा के किनारे में थंब, मध्य में बैठक, बगीचा और उसके भी मध्य में जल का कुंड, ये सारी शोभा। तो ऊपर महल और इन महलातों के ऊपर ऊपर चार भोम, आठ भोम, सोलह भोम, बत्तीस भोम, चौसठ भोम, पुनः बत्तीस, सोलह, आठ, चार, इस क्रम की शोभा है। तो ये संपूर्ण शोभा को यहाँ सब ऊपर महलात इतने शब्द के द्वारा ही समझना होगा, क्योंकि चौपाई में बहुत ही कम शब्द के द्वारा, कम चौपाई में ही वो संपूर्ण शोभा को समेट करके बताया है। आगे कहते हैं कई मिली कई जुदियां, कोई महल तो एक आपस में मिल करके आया है और कोई फिर जुदियां मतलब अलग अलग है।
तरफ चारों चली जात, और चारों तरफ विस्तार होकर के गए हैं। अब ये कई मिली कई जुदियां महल में भी ऐसी शोभा है। और प्रथम चरण में जो नहरों शब्द आया है ना, वो नहरों की शोभा भी देखे तो नहरें भी कई नहरें एक आपस में मिल करके चले हैं और कई नहरें अलग अलग जुदियाँ अलग अलग शोभा लिए हुए अपने अपने हिसाब से चले हुए हैं। तो तरफ चारों चली जाता, नहरें भी चारों तरफ विस्तार होकर के चली गए हैं। चार तरफ चार नहरें, ऊपर सब ढांपिल, कहूँ चार आठ सोले मिली, कई विध महलों खेल। दूसरे नंबर चौपाई। कहा चार तरफ चार नहरें, चारों दिशा के तरफ चार नहरें आगे बढ़ चले हैं और इन नहरों के दाएं बाएं रोस जो है, उस रोस को भी तीन भाग में विभाजन किया और उसमें से मध्य के भाग में महल है और महल के दाएं बाएं फिर रोस है। ऐसी शोभा चौबीस हांस का महल में भी चर्चनी में वर्णन किया है। और जवेरों की नहर में जो बगीचा है उसके साथ में आया हुआ नहर तालाब, उसमें भी इन महलों के विषय में वर्णन आया है। और यह जवेरों की नहर के आगे माणिक पहाड़ है, तो माणिक पहाड़ का वर्णन में भी नीचे जमीन में जो बारह हजार की बारह हजार हारे बगीचे हैं, वो माणिक पहाड़ का प्रसंग है। लेकिन मैं सब तरफ का नज़ारा एक बार अवलोकन कराने के लिए उसको खींच करके बोल रहा हूँ। तो वहाँ पर भी नहर के दाएं बाएं के रोस में महल आया है और तालाब, वो कुंडा अथवा चेहबच्चा है, लेकिन बृहत रूप में होने से उसे तालाब भी कहते हैं चेहबच्चा को। उस तालाब के अथवा चेहबच्चा के चारों तरफ भी महलों की शोभा है। तो यहाँ माणिक पहाड़ की जमीन की बगीचा के साथ की महल को देखे तो वहाँ पांच भोम छठी चांदनी तक सीधा गए हैं। फिर माणिक पहाड़ के ऊपर चांदनी में जो बगीचे हैं वहाँ पर भी नहरों के दाएं बाएं और मध्य के कुंड के चारों तरफ महलों की शोभा है, जिसके दो भोम तीसरी चांदनी है। कहने का अर्थ चौबीस सांस का महल, जबेरों की नहर, माणिक पहाड़, इन सब में एक सा शोभा है कि जो बगीचा आया है, बगीचा के चारों तरफ जो नहरें चेहे बच्चे आए हैं, उन नहरों के दोनों तरफ महलों की शोभा है। और जो कुंड है चेहे बच्चा, उसके चारों तरफ ऐसी शोभा है। चौबीस हांस का महल जो है वो चर्चनी में वर्णन आया है, परंतु परिक्रमा ग्रंथ में चौपाई के द्वारा चौबीस हांस का महल का वर्णन आया नहीं है। तो चौबीस हांस के महल को समझने के लिए हाउज कौसर के टापू महल की शोभा जिस तरह से वर्णन किया है, चौबीस हांस का महल भी लगभग वैसा ही है। या तो फिर बाहर के बगीचों की शोभा को देखें तो जवेरों की नहर में जिस तरह से कहा कि चार पहल वाले चार भौम ऊंचे महल के चारों तरफ जो बगीचे हैं वो चार की चार हारे हैं, और आठ पहल वाले आठ भौम ऊंचे महल के चारों तरफ नीचे जो बगीचा है वो आठ की आठ हारे हैं। इस क्रम से जो वर्णन किया है ना, तो चौबीस हांस का महल में भी ऐसे ही चौबीस हांस है महलों के, जिसकी ऊंचाई तो पाँच भौम छठी चांदनी का है, और उसके नीचे जमीन में चारों तरफ चौबीस की चौबीस सारे बगीचे हैं। तो उन बगीचों के बीच में आए हुए नहरों में भी महलों की शोभा है, तो ऐसे ही शोभा यहाँ जबेरों की नहर में भी है। अब प्रसंग तो जबेर के नहर का चल रहा है, लेकिन एक ही शोभा होने से मैंने चौबीस सांस का महल से लेकर के जबेरों की नहर होते हुए माणिक पहाड़ के नीचे जमीन की बगीचा हो या चांदनी की बगीचा की शोभा में हो, एक नज़रा चिंतन कराने का प्रयास किया। तो फिर आइए प्रसंग में जबीर के नहर के जो चौपाई के द्वारा चिंतन हो रहा है, तो कहा चार तरफ चार नहरें ऊपर सब ढांपेला। और वो कुंड जो है ऊपर भोम पर भोम आने से वो कुंड भी ढका हुआ है, फिर महल भी भोम पर भोम पट करके गए हैं तो ऊपर से वो भी ढका हुआ है। और महलों को देखिए, चार पहल, आठ पहल, सोलह पहल, बत्तीस पहल, चौंसठ पहल करके कहा, तो उसके हिसाब से फिर नीचे ज़मीन में बगीचा भी है, उसी के हिसाब से नहरें चेहे बच्चे भी है। इसीलिए कहते हैं कहूँ चार आठ सोलह मिली, इस तरह से कहा ना। चार पहल वाले हैं तो उसके साथ में नीचे नहरें भी चार ही होते हैं, बगीचा भी चार ही होते हैं, मतलब चार की चार हारे। फिर कहूँ आठ कहा तो आठ पहल वाले महल के चारों तरफ बगीचा आठ की आठ हारे, जिसमें आठ नहरें, फिर आगे आड़ी खड़ी रूप में भी उसी तरह से विस्तार होता है। फिर सोले कहा, वो सब आपस में मिलते हैं फिर बाद में जा कर के।
कई विधा महलों खेला, ऐसे महलों में कई प्रकार के खेल खेलते हैं, चाहे महलों में हो चाहे बगीचों में हो, कई तरह के खेल यानी कि लीलाएं क्रीड़ाएं करते हैं। चारों खूंटों मोहल ढांपिल जानो के रचिया शहर, इन विध बराबर गलियां आड़ी ऊंची गली बीच नहर। चारों खूंटों, चारों तरफ से, खूंटों मतलब कोने, लेकिन चारों तरफ से महल ढांपिल, महल ढका हुआ है। जानो के रचिया शहर, मानो कि यहाँ की शोभा को देखते समय इतना विशाल है, मानो कि बहुत बड़ा एक शहर ही रचा हुआ यानी कि बसा हुआ है, ऐसा दृश्यावलोकन होता है। इन विधा बराबर गलियां, फिर नीचे गलियों को देखिए तो गलियां भी बराबर है एक आपस में, सब आड़ी ऊंची गली बीच नहर। अब कई गलियां आड़ी रूप में हैं, कई ऊंचाई में भी है, ऊंची भी है गली, और बीच में नहरें भी आए हैं। तो ये सारी शोभा बता रहे हैं। कई कोटा अलेखे पद्मों सेहरा बसे पशुअन, कई सेहरे है जानवर सबों इसक अक्कल चेतना। अब यहाँ के जो वन है, बगीचे हैं, उन बगीचों में, उन वनों में कई कोट अलेखे पद्मों, कई करोड़ों अथवा पद्मों, कोट मतलब करोड़ों, पद्मों मतलब पद्मों, ये भी संख्या गणना है ना, करोड़ पद्म। और फिर कहते हैं अलेखे। अब करोड़ पद्म कहने से भी ये हिसाब में इतने में सीमित होने वाला तो नहीं है, इसलिए अलेखे शब्द प्रयोग किया। तो कई करोड़ों पद्मों अलेखे सेहरा बसे पशुअन, पशुओं के शहर बसा हुआ है। अब बड़े बड़े बस्ती होने से यहाँ पर शहर शब्द प्रयोग किया गया है। तो पशुओं की करोड़ों शहर बसा हो, कई सेहरा है जानवर, पशुओं की ही शहर नहीं, बस्ती नहीं, जानवरों के भी कई तरह के शहर है। सबों इसक अक्कल चेतना, और चाहे पशु हो चाहे जानवर हो, सब किसी में देखिए सब अक्कल वाले हैं, सब चेतन है। तो परमधाम की ये विशेषता है।
यो कई नहरें बीच शहरन के, इन शहरों कई महलात, हर महलों कई बैठकें, ये शोभा कहीं न जात। यो कई नहरें बीच शहरन के, इस शहरों के बीच में, यानी कि पशुओं के शहर मतलब वन, तो ये वनों के बीच में अथवा चारों तरफ नहरें हैं, अथवा इन नहरों के बीच में जो वन है वहाँ पर शहरन पशुओं के शहर है, बस्ती है। इन शहरों कई महलात, उस शहरों के बीच में कई महलाते हैं। तो कहा ना, जबेरों की नहर की हद की जो चौड़ाई पहले नौ भाग किया, उसमें भी एक भाग में पहले मध्य में तो महल का वर्णन है चबूतरा के ऊपर, और चारों तरफ वन है। इसलिए वन में पशुओं की, जानवरों की शहर, उसके मध्य में महल की शोभा, ये सारा। तो कहा इन शहरों कई महलात। अब कई महलात कहने से वही जो नौ प्रकार की महल, इसको सारा समझना होगा सारी भूमों में। हर महलों कई बैठकें। अब चार पहल चार भोम, आठ पहल आठ भोम, सोलह पहल सोलह भोम, बत्तीस पहल बत्तीस भोम, चौसठ पहल चौसठ भोम, फिर क्रमशः उतरते चार भोम चार पहल तक में जितने भी महल आए हैं। अब यहाँ सबका अलग अलग ऐसा वर्णन नहीं है। एक बार एक झलक शोभा नमूना वर्णन करने के बाद अब प्राणनाथ जी सबको समेट करके सार रूप में कहते हैं, हर महलों कई बैठकें, हर महलों के अंदर कई तरह के बैठकें हैं। जो अन्य प्रसंग में भी वर्णन होके आया है कि जैसे कि मानो इससे पूर्व पुखराज पर्वत का वर्णन होके आया, तो पुखराज पर्वत में भी देखिए एक हवेली के अंदर कई महल है, एक महल के अंदर कई मंदिर है। और सबसे पहले तो रंग महल में ही देखें तो भी छः छः हजार मंदिरों के हार पार करने के बाद जब चौरस हवेली, गोल हवेली, पंचमहल्ला करके अलग अलग प्रकार की हवेलियों की शोभा रंगमहल में वर्णन है ना, तो एक हवेली के अंदर जा कर के देखे तो कई मंदिर है कि नहीं, चाहे वो चौरस हवेली हो, चाहे वो गोल हवेली हो, चाहे वो पंचमहल हो, चाहे तो फिर अंदर में जा कर के नौ चौक, नौ चौक में से प्रत्येक एक चौक के अंदर बारह बारह हजार मंदिरों का वर्णन आया है।
तो कहने का अर्थ एक एक हवेली अथवा महलों के अंदर अनेकों अंदर मंदिर अथवा बैठकें। अब बैठक कहने से प्रत्येक हवेली के अंदर देखिए, रंग महल में ही जो चौरस गोल पंचमहल ये हम वर्णन कर रहे हैं तो उसी में भी देखे तो प्रत्येक हवेली के मध्य में चबूतरा है और चबूतरा में बैठक है। कहीं भी यही शोभा शोभायमान है। तो चाहे तो हाउज कौसर में देखिए, पाल अंदर की महलात में देखिए, टापू महल के इन महलों में देखिए, सब तरफ वैसा ही स्वभाव होने के कारण यहाँ सार रूप में इतना ही बता रहे हैं, हर महलों कई बैठकें, ये शोभा कहीं न जात, इस शोभा को शब्द में कहा नहीं जा सकता है। फिर छठी नंबर चौपाई को देखें। अब नेहरे वर्णन तो करो जो कछु होए हिसाब, मोहला मोहला बीच कई कुंड है, कई कारंजे छूटे ऊंचे आब। कहते हैं अब नहरे वर्णन तो करो, अब नहरों का यानी कि ये जवेरों की नहर की संपूर्ण शोभा की वर्णन तो मैं तब करूं जो कछु होवे हिसाब। जो कछु यानी कि यदि कदाच कुछ हिसाब में आने वाला हो तो इसको मैं हिसाब करके अथवा शब्द में वर्णन करूं। ये तो बेशुमार है, अनंत है, इसको हिसाब भी नहीं किया जा सकता, शब्द में भी वर्णन नहीं किया जा सकता, तो फिर कैसे वर्णन करूं। मोहला मोहला बीच कई कुंड है, मोहलों के बीच बीच में देखिए कई कुंड है, कई चेहे बच्चे हैं, कई कारंजे छूटे ऊंचे आब। आब मतलब जल, तो जल में यानी कि वह कुंड के जल में, चेहे बच्चा के जल में अथवा वह जल कई कारंजे, कारंजे शब्द का अर्थ क्या है, इससे पहले भी कई बार आया है। तो कारंजे मतलब फुहारे, तो कई तरह की कारंजे फुहारे छूटते हैं। कई जल मोहलों चढ़े, कई महलों ऊपरा ऊपर, कई लाखों हजारों बैठकें सुख इत के कहो क्यों कर। देखिए कई जल महलों के साथ साथ में ऊपर ऊपर कहाँ तक जाते हैं, जितने भौम के महल है उसके ऊपर चांदनी तक चला जाता है। जैसे इससे पूर्व पुखराज पर्वत का वर्णन होके आया ना वाणी के माध्यम से ही, तो पुखराज पर्वत में खजाने के ताल के मध्य का जो पेड़ है वो पेड़ के मध्य से जल का स्तोन ऊपरा ऊपर कहाँ तक गया, आठ लाख कोस यानी कि दो हजार भौम ऊपर तक गया।
तो वहां से जल ऊपर तक गए हैं। चौबीस सांस का महल में भी ऐसा ही वर्णन आया। पांच भौम का महल है तो मध्य से जल का स्तून पांच भौम तक गए, फिर चांदनी के मध्य में कुंड बन करके चौबीस फोरा के द्वारा चौबीस गुर्ज के चांदनी में बना हुआ कुंड में जल आया, एक सीधा ऊपर जा करके उसी में गिरते हैं। फिर चौबीस गुर्ज के कुंड में जो जल आया है वहां से चौबीस ही झरना के रूप में छह भौम नीचे जमीन में उतरते हैं। तो ये चौबीस सांस का महल में वर्णन आया। ऐसे ही यहाँ जबीर की नहर में अब चार भौम वाले महल है तो मध्य से जल का स्तन चार भौम ऊपर तक ही जाकर के चांदनी के बगीचा में जल प्रकट हुआ है। आठ भौम ऊंचा महल है तो मध्य से जल का स्तन आठ भौम तक ही गया है। तो इसी क्रम से नौ प्रकार के ही महलों में जैसे जैसे महलों की ऊंचाई है ऐसे ही मध्य से जल का स्तून भी ऊपर को गए हैं और चांदनी में सारे बगीचों को सिंचन करते हुए फिर ये जल नीचे उतरते हैं। तो ये सारी शोभा है ना। और माणिक पहाड़ का वर्णन आएगा आगे, तो वहां पर भी मध्य से जल का बृहत स्तून बारह हजार भौम और उससे भी बीस भौम ऊपर टापू महल के चांदनी तक पहुंच करके ये उतरने का, ये जबीरों की नहर के बाद तुरंत आगे प्रकरण ही माणिक पहाड़ का वर्णन आ ही रहा है। तो उसकी शोभा भी देखना है, चिंतन करना है। तो ये सारी शोभा को बता रहे हैं। कई जल महलों चढ़े, महलों के साथ में जल ऊपर स्तून के द्वारा चढ़ते हैं। कई महलों ऊपरा ऊपर, महल भी कई भौम तक ऊपरा ऊपर तक गए हैं। और कितने कितने भौम तक है वो तो कई बार कहा गया है, अब तो बार बार कहने की जरूरत नहीं है, आप समझ गए हैं। कई लाखों हजारों बैठकें उन महलों में देखिए, लाखों बैठक है, हजारों बैठक है, उसका कोई शुमार ही नहीं है। बगीचों में भी देखिए ऐसे ही बैठकें हैं। सुख इत के कहो क्यों करा, यहाँ के इन सुख को मैं किस तरह से शब्द में वर्णन करूं। कई मोहल्ला ऊंचे अति बड़े, जैसे हक दिल चाहे, हर महलों बीच नहरें चले, ये सुख बैठक कहीं न जाए। कई महल तो इतने ऊंचे हैं, कहते हैं अति बड़े, कितना बड़े, जैसे हक दिल चाहे। अब इसका अर्थ क्या है, ऐसा न समझ लीजिए कि जबीर की नहर में चौसठ भौम ऊंचा महल का वर्णन किया तो बस उतना ही ऊंचाई में ही होगा। वो तो हमें यहाँ खेल के बीच से परमधाम की एक शोभा दिल दिमाग में बिठाने के लिए बेसुमार परमधाम को सुमार में ला करके वर्णन करते समय उतनी शोभा को वर्णन किया है। परंतु राज्य महाराज दिल में जैसा चाहते हैं वो वैसा ही होता है।
ये भाव की बात है। ऐसा कह करके फिर आगे ऐसा मत बोलिएगा कि जबीर की नहर का महल का ऊंचाई ही बारह हजार भोम है करके। हमें धनी ने यहाँ खेल में रहते हुए जिस शोभा को चिंतन करने के लिए ये वाणी के आधार पर और स्वयं महामती प्राणनाथ जी के द्वारा ही जो ये वृत्ति प्रसंग प्रारंभ हुआ, ब्रह्म मुनियों ने उसको और सहज रूप में वृत्ति तैयार करके गुरु परंपरा से होते हुए हमारे तक यह जो ज्ञान आया है, उस ढंग से हमें जो पकड़ाया है उसी हिसाब से ही चिंतन करना होगा। जब तक खेल में जागने की लीला में रहना है, फिर परमधाम में उठने के बाद तो बस राज्य की जैसी इच्छा है उस हिसाब से जैसे जैसे शोभा दर्शन कराएंगे वैसे ही दर्शन करेंगे। तो यहाँ कहा कि जैसे हक दिल चाहे, राज्य जैसे दिल चाहते हैं उसका विस्तार वैसा ही होता है। हर महलों बीच नहरें चले। अब महलों के बीच बीच में नहरें चलते हैं, क्यों? महलों के बाहर तरफ बगीचा तो है ही, महल के अंदर भी तो बगीचा है ना, हर महल के अंदर बगीचा है। तो बगीचा है तो वहाँ पर नहरें हैं, चे बच्चे हैं, फुहारे छूटते हैं, इसलिए कहा हर महलों बीच नहरें चले। ये सुख बैठक कहीं न जाए। ये बैठकों की शोभा, सब तरफ की शोभा और यहाँ की सुख शब्द में कहा नहीं जा सकता है। तो अब नौ नंबर चौपाई को देखिए। हर जातों मोहल जुदे जुदे, जुदी जुगते पानी चलत, जुदी जुदी जुगते कारंजे, क्यों कर कहूँ यह सिफत। हर जातों महल जुदे जुदे, हर प्रकार के महल जुदे जुदे अलग अलग प्रकार के हैं। तो कहा ना पहले से चार पहल वाले महल चार भौम ऊंचे हैं, फिर आठ पहल वाले आठ भौम ऊंचे हैं। अब इतना कहा तो अब सूत्र से समझ गए आप, तो बार बार उसी को दोहराना जरूरत नहीं है। इसीलिए वो अलग अलग प्रकार के महल जुदे जुदे हैं। जुदी जुगते पानी चलता, अब अलग अलग प्रकार से वहाँ पानी नहरों के द्वारा, चेबच्चों के द्वारा, फुहारों के द्वारा पानी चलते हैं, विचरण करते हैं। जुदी जुदी जुगते कारंजे, कारंजे मतलब फुहारे, तो जल का जो फुहारे वो भी अलग अलग युक्ति से अलग अलग शोभा लिए हुए चल रहे हैं। क्यों कर कहूँ यह सिफत, इसकी सिफत यानी कि महिमा को मैं किस तरह से शब्द में व्यक्त करूं।
इन बड़े मोहल सुख नहरों के हमें कब देओगे खसम, मांगे मगाए जो देवो सब हुआ हाथ हुक्म। देखिए 10 नंबर चौपाई में कहा ना, क्यों दिया रे दुल्हा बिछुआ छूटी हक खिलवत। ये परिक्रमा बड़ी फिराक की करके जो प्रकरण में एक विरह और परमधाम की सुख प्राप्त करने के लिए धनी से प्रार्थना जो भाव आया, वहां से आगे जितने भी प्रकरण आया है सब में यही भाव को जाहिर करते व्यक्त करते जा रहे हैं। तो यहाँ जबेर की नहर की कुछ शोभा वर्णन किया, फिर 10 नंबर चौपाई में आकर के प्राणनाथ जी कहते हैं, इन बड़े महलों सुखा नहरें, यह जबीरों की नहर में नहरों का सुख और बड़े बड़े इन महलों के सुख हमें कब दोगे खसम। हे खसम प्रियतम धाम धनी श्री राज जी महाराज, हमें यह सुख पुनः कब दोगे, कब प्राप्त कराओगे। यही भाव यहाँ प्रस्तुत हो रहा है। फिर आगे कहते हैं, मांगे मगाए जो देओ, ये मांगने वाले भी, मगाने वाले भी और देने वाले भी, सब हुआ हाथ हुकुम, ये हुकुम के हाथ में है। कहने का अर्थ, एक बार तो आत्मा तड़पती हुई बिलखती हुई अपनी तरफ से धनी से ये भाव व्यक्त किया कि हे धनी, यहाँ का सुख हमें कब प्राप्त कराओगे। फिर इलम के द्वारा, ज्ञान के द्वारा आत्माओं को जो समझ है उस समझ के भाव से कहते हैं कि आखिर ये मांगने वाले भी, मगाने वाले भी और देने वाले भी, सब कुछ ये हुक्म के द्वारा ही है। इसीलिए यहाँ हमें ये सुख कब प्राप्त कराओगे करके ये भाव प्रकट कराने वाले अथवा इस तरह से मांगने वाले, ये भी हुक्म ही है। और हमारे द्वारा जो मंगा रहे हैं ये भी हुक्म ही है। और जब मांगने मंगाने वाले हुक्म है तो फिर देने वाले भी हुक्म ही है। कहने का अर्थ, धनी जब हुक्म करेंगे उसी समय में तब ही हमें यह सुख प्राप्त होगा। मांगे मगाए जो देओ सब हुआ हाथ हुक्म। सागर से नहरे आवत, पानी जुदा जुदा फैलात, कई विधा महलों होए के फिर सागर में समात। 11 नंबर चौपाई को देखिए, यहाँ पर सागर शब्द जो आया है वो नीर सागर, पहले तो ये समझ लीजिए।
अभी प्रसंग चल रहा है परम धाम के रंगमहल के तीसरे परिक्रमा जबीरों की नहर, और यहाँ पर जो जल की शोभा वर्णन करते हुए यहाँ सागर से जल आते हैं। तो देखिए यहाँ से और आगे विस्तार होते हुए सातवीं परिक्रमा जो बड़ी रांग है, बड़ी रांग में आठ सागरों की शोभा है। तो आठ सागरों में से अग्निकोण में नूर सागर, दक्षिण दिशा में नीर सागर, नैऋत्य कोण में क्षीर सागर, पश्चिम दिशा में दधि सागर, बाह्य कोण में घृत सागर, उत्तर दिशा में मधु सागर, ईशान कोण में रस सागर और पुनः पूर्व दिशा में सर्वरस सागर। तो ये आठ सागर है ना बड़ी रांग में। इसमें से दक्षिण दिशा में जो नीर सागर है, ये नीर सागर के द्वारा सब तरफ जल विस्तार होता है और फिर सब तरफ परिभ्रमण करते हुए अंतिम में जल नीर सागर में ही जाकर के मिलते हैं। तो ये शोभा है। तो ये यहाँ पर बताए ग्यारह नंबर चौपाई को। अब देखिए, सागर से नहरे आवत, नीर सागर के द्वारा, दक्षिण की तरफ है ना ये, तो नीर सागर से नहरों के द्वारा जल आता है यहाँ जबीर की नहर तक भी। पानी जुदा जुदा फैलाता, अलग अलग प्रकार से सब तरफ जल फैला हुआ है। सारा पच्चीस पक्ष परम धाम में जल का फैलाव, जल का विस्तार है ना, तो ये अलग अलग प्रकार से पानी यानी कि जल का फैलाव हुआ है, विस्तार हुआ है। पानी जुदा जुदा फैलात। कई विधा महलों होए के, कई प्रकार से महल होए के मतलब महलों के बगीचों में नहरें चेहबचे सब तरफ यह जल विस्तार होकर के फिर सागरों में समाता, पुनः वह जल नीर सागर में ही जाकर के समा जाते हैं, एकत्रित हो जाता है। तो ये शोभा भी ग्यारह नंबर चौपाई के द्वारा खुलासा किया। अब फिर आगे देखिए बारह नंबर चौपाई को। कई चलत चक्राव ज्यों, कई आड़ी ऊंची चलत, कई चलत महलों पर, कई महलों से उतरत। अब ये जल जो पानी बगीचों में नहरें चेहबच्चों के द्वारा और महलों के बगीचों में भी नहरें चेहबच्चे फुहारों के रूप में विचरण करते हैं कहा ना, तो वो बताए कि कई चलत चक्राव ज्यों, कई तो चक्राव की तरह चलते हैं, कई आड़ी ऊंची चलत, कहीं आड़ी रूप में कहीं ऊंची रूप में, ये फुहारे नहरें ये सारी शोभा बता रहे हैं। हाँ।
कई चलत महलों पर, महलों में भी बगीचे हैं तो महलों में भी यह पानी विचरण करते हैं। कई महलों से उतरत, कई तो महल से जल उतरते हैं। तो पहले भी बताया कहाँ कहाँ महलों से जल उतरते हैं करके, कहाँ कहाँ उतरते हैं। चाहे पुखराज में देखिए, चौबीस सांस का महल में देखिए, ये जवेर की नहर में देखिए, आगे माणिक पहाड़ आने वाला है तो वहाँ पर की शोभा भी देखिए। इन सब में और अन्य जगह में भी, पहले तो रंग महल में भी देखिए, अब ऊपर से पानी उतरने का ऐसा वर्णन अलग सा वर्णन नहीं किया, परंतु रंग महल के प्रसंग में भी मध्य में नौ चौक के चारों कोण में चार जल का स्तून ऊपर चांदनी तक गए कि नहीं गए, और चांदनी के मध्य चबूतरा के चारों कोण में जल कुंड रूप में प्रकट होकर के चांदनी के बगीचा में नहरें चहबच्चे फुहारे के रूप में रंगमहल के चांदनी में भी ये शोभा है। तो चांदनी तक पहुँचे हुए जल तो फिर भौम पर भौम होते हुए उतरेगा ही ना। तो कहीं भी देखिए ये शोभा दर्शन होता है। तो इसके लिए यहाँ कहा कि कई चलता महलों पर, जवेर की नहर की शोभा हो रही है, अन्य जगह में भी जहाँ जहाँ है उसको देखने की एक दृष्टि बता रहे हैं। कई महलों से उतरता, कई महलों से इस तरह से जल उतरते हैं। तेरह नंबर चौपाई देखते हैं अब। एका नहरें से कई नहरें जुदी जुदी फिरत, कई जुदी जुदी नहरें होए के कई एक में अनेक मिलत। देखिए, कभी एक नहर से ही विस्तार होकर के अनेकों नहर रूप बन जाता है, मतलब अनेकों नहर में जल विचरण करते हैं। तो फिर कहीं अनेकों नहरों के जल फिर एक साथ में मिलकर के एक ही नहर रूप बन जाते हैं अथवा एक ही नहर में आकर के मिल जाता है। एक नहर से कई नहरें, फिर जुदी जुदी फिरत, अलग अलग होकर के कई नहरों के द्वारा फिरते हैं। फिर कहते हैं कई जुदी जुदी नहरें होए के सारे अलग अलग नहरें अब एक साथ में होकर के कई एक में अनेक मिलता, एक ही नहर में अनेकों नहरों का जल आकर के मिलते हैं। तो ये तो सब तरफ कई जगह में ऐसा शोभा वर्णन किया है, चिंतन किया है, उसको देखना होगा। कई नहरें महलों मिने चारों खूंटों फिरत, कई महला नहरें कई कई विधा विधसों विचरत। कई नहरें महलों मिने, महलों में वहाँ की बगीचों में कई प्रकार की नहरें चलते हैं। चारों खुटों फिरत, चारों खुटों मतलब चारों कोने अथवा चारों तरफ नहर के रूप में जल फिरते हैं, विस्तार होता है।
फिर आगे कहा, कई मोहला नहरे के, कई महलों में जो नहरें हैं, कई विध विध विचरत, कई प्रकार प्रकार से वह नहरें अथवा नहरों के द्वारा जल विचरण करता है। कहूँ चार नहरें मिली चली, कहूँ चार से सोले निकसत, कई नहरें सुख इन महलों धनी कब करसी प्राप्त। कहीं तो एक ही कुंड से चार नहरें निकलते हैं और कहीं कहीं फिर चार से सोलह रूप में विस्तार हो जाता है। जैसे यहाँ जबेर की नहर की शोभा तो वर्णन कर रहे हैं, साथ में एक बार फिर से कुंज निकुंज वन की शोभा को देखिए तो जैसे एक कुंड है, वहाँ से आठ तरफ नहरें निकलते हैं, फिर आठ तरफ की नहर के द्वारा एक ही कुंड में जल आकर के मिलते हैं। ऐसे ही कई जगह में चार है, कई जगह में आठ है, कई जगह में उससे भी कई अधिक है। तो यहाँ कहो चार से सोलह निकसत करके कहा। जबेर की नहर में भी देखिए तो जैसे सोलह भोम वाले महल जिसके नीचे बगीचा है, तो वहाँ सोलह तरफ ही नहर विस्तार हुआ है। तो ये सब शोभा को देखना होगा। कई नहरें सुखा इन महलों, ये संपूर्ण महलों के सुख और नहरों के सुख, सब सुख को देखते हुए, चिंतन करते हुए, याद करते हुए फिर धनी को ये प्रार्थना किया जा रहा है कि धनी कब करसी प्राप्त, हम वह सुख को पुनः कब प्राप्त करेंगे। इस तरह से ये एक प्रार्थना, ये भाव भी प्रस्तुत हो रहा है। फिर अब यह तेईसवीं प्रकरण का अंतिम यानी कि सोलहवीं नंबर चौपाई बता रहे हैं। कई नहरें जाहिर चली, कई पहाड़ों के माहे, नहरें पहाड़ों या सागरों, शोभा क्यों कहूँ इन जुआएं। कई नहरें जाहिर चली, मतलब बाहर से ही खुला रूप में दिखाई देता है कई नहरें जो जाहिर रूप में, और कई नहरें पहाड़ माही मतलब पहाड़ के अंदर अंदर, महलों की हवेलियों के अंदर अंदर ही चला जा रहा है, जो बाहर से सीधा दिखाई नहीं देता है, महलों के अंदर जाने पर ही उसका दर्शन होता है। इसलिए कहा कई नहरें जाहिर चली, कई पहाड़ों के माही, नहरें पहाड़ों या सागरों, चाहे यह नहरों की शोभा हो, चाहे पहाड़ों की शोभा हो, पहाड़ कहने से हवेली, महल, मंदिर सारे मिलकर के जो बने हुए हैं, या सागरों की शोभा हो, शोभा क्यों कहो इन जुआएं, इस जुआन के द्वारा, इस जीवा के द्वारा शब्द में उस शोभा को किस तरह से वर्णन करूं, वह शब्दातीत शोभा है, इसलिए उसको शब्द में वर्णन करना संभव नहीं है। तो इस तरह से ये तेईसवीं प्रकरण में जो सोलह चौपाई के द्वारा जिस शोभा का वर्णन किया, यहाँ विशेष करके विषय प्रसंग तो जबीर का नहर का प्रसंग है, परंतु उसके साथ में सब तरफ की वन, नहर और महलों की शोभा को चिंतन कराया है, तो उसी हिसाब से इसको समझना होगा। तो इस तरह ये प्रकरण पूरा हुआ। अब इसके बाद प्रारंभ होता है प्रकरण चौबीस। तो प्रकरण चौबीस में अब महामती प्राणनाथ जी बताने जा रहे हैं माणिक पहाड़ के हिंडोलों की शोभा, यानी कि माणिक पहाड़। अब माणिक पहाड़ कहने से ये जो अभी तेईसवीं प्रकरण में जो जबीर की नहर का वर्णन हुआ, ये रंगमहल के चारों तरफ परिक्रमा के हिसाब से देखें तो यह तीसरा परिक्रमा है। जो रंगमहल के मध्य से देखे चारों तरफ साढ़े तेरह लाख कोस की दूरी में आया है। अब यह तीसरे परिक्रमा के बाद चौथी परिक्रमा के रूप में है माणिक पहाड़ का हद। माणिक पहाड़ का हद कहने से जैसे कि पहले कहा, जबीरों की नहर से ही अब यह बाहर परमधाम बत्तीस पहल में युक्त है। तो माणिक पहाड़ के हद में भी बत्तीस पहल है। वो बत्तीस पहल में से दक्षिण दिशा में एक पहल के अंदर माणिक पहाड़ शोभायमान है, बाकी अन्य इकतीस पहलों में बड़े वन, मधुबन और महावन है। तो माणिक पहाड़ तो एक ही हांस में ही होने के कारण परिक्रमा तो चारों तरफ से होते हैं, इसीलिए उसको यानी कि चौथे परिक्रमा को माणिक पहाड़ का हद ऐसा कहते हैं। तो ये माणिक पहाड़ की हद रंगमहल के चौथे परिक्रमा के रूप में शोभायमान है और ये चौबीसवीं प्रकरण के द्वारा वहाँ के हिंडलों की शोभा और अन्य भी सार सार निशानियों को यहाँ बताने जा रहे हैं। तो जैसे एक चौपाई को हम उच्चारण करके देखें तो कहा, पहाड़ माणिक महल कई, यो पहाड़ महल अनेक सब अपार अलेखे इन जिमी कहाँ लो कहो विवेक। तो इस तरह से प्राणनाथ जी ये पहाड़ माणिक महल कई करके माणिक पहाड़ का वर्णन ये प्रकरण में करने जा रहे हैं। तो चौपाई में तो सार रूप में वर्णन किया ही है, तो ये भी अब ये परिक्रमा ग्रंथ के क्रम के हिसाब से देखें तो ये पहली बार आया है माणिक पहाड़ का प्रकरण। सार रूप में बताते समय तो कहीं शब्द ऐसे आया है, परंतु पूरा माणिक पहाड़ की निशानी वर्णन प्रसंग में यह पहली बार आया है। इसीलिए ये चौपाई से देखने से पहले माणिक पहाड़ की शोभा को थोड़ा सा वृत्ति के आधार पर वर्णित शब्द के द्वारा हम थोड़ा चिंतन करें, उसके बाद फिर ये चौपाई के माध्यम से इसकी शोभा को मनन करेंगे, चिंतन करेंगे। तो देखिए माणिक पहाड़ की एक झलक शोभा सार रूप में। रंगमहल के मध्य से 18 लाख कोस की दूरी पर, 18 लाख कोस की दूरी मतलब जवेरों की नहर तक 13.5 लाख का दूरी है, और जवेर की नहर की चौड़ाई का हद 4.5 लाख कोस का है। तो 13.5 लाख कोस और 4.5 लाख कोस जवेरों की नहर का हद मिलाने से 18 लाख कोस होता है। तो रंगमहल के मध्य से 18 लाख कोस की दूरी पर चारों तरफ ये माणिक पहाड़ का हद है, और माणिक पहाड़ के हद का चौड़ाई 2 करोड़ 32 लाख कोस का है। माणिक पहाड़ की हद जो 32 पहल में है, उसमें से दक्षिण दिशा में एक पहल में माणिक पहाड़ शोभायमान है। 2 करोड़ 32 लाख के हद की चौड़ाई में से मध्य में 16 लाख कोस का लंबा चौड़ा, 48 लाख कोस का गिर्द, 12,000 पहल और एक भोम ऊंचा माणिक पहाड़ का चबूतरा है। और 12,000 पहल में से प्रत्येक एक पहल 400-400 कोस का है। यह चबूतरा में जाने के लिए चारों तरफ से भोम भर के ऊंचे सीढ़ी लगे हुए हैं। सीढ़ी से चढ़कर जैसे हम चबूतरा में पहुंचे, सर्वप्रथम चबूतरा के किनार में परिक्रमा की जगह को छोड़कर अब हवेली की शोभा शोभायमान है।
तो बारह हजार पहल में जो बारह हजार गुर्ज है, एक गुर्ज से दूसरे गुर्ज के बीच एक पहल में एक हवेली बनने से बारह हजार पहल में बारह हजार हवेली एक हार में शोभायमान है। ऐसे हवेलियों के बारह हजार हार ही होने से कुल हवेलियों की संख्या बारह हजार की बारह हजार हारें, यानी कि चौदह करोड़ चालीस लाख हवेलियों की संख्या एक भूमि में शोभायमान है। हवेलियों के क्रम अथवा आकार की शोभा को देखें, एक हवेली चौरस, एक हवेली गोल, एक हवेली चौरस, एक हवेली गोल, इस क्रम से आने से संपूर्ण हवेलियों की शोभा में देखें तो चार चौरस हवेली के बीच में एक गोल हवेली, चार गोल हवेलियों के बीच में एक चौरस हवेली की शोभा दृश्यावलोकन होता है। यह चौदह करोड़ चालीस लाख हवेली ही ऊपरा ऊपर भोम पर भोम पड़ते पड़ते बारह हजार भोम ऊपर जाकर उस सब के ऊपर एक चांदनी बन गए हैं। प्रथम भोम के ही शोभा को देखें, हवेलियों के हार यानी कि बारह हजार हारे हवेली पार होने के पश्चात भीतर जाए, हवेली की जमीन से तीन सीढ़ी नीचे चारों तरफ फिरता सड़क है। सड़क से तीन सीढ़ी नीचे फिरता एक बगीचा आया है। बगीचा से तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ने पर फिर फिरता एक सड़क आया है। सड़क से फिर भीतर तरफ एक भोम ऊंचा एक चबूतरा आया है। यह चबूतरा भी बारह हजार पहल युक्त ही है। उस चबूतरा के ऊपर माणिक महल का एक हार आया है, जो बारह हजार की एक हार माणिक महल ऊपरा ऊपर बारह हजार भोम तक ही जाकर उसके ऊपर चांदनी बने हैं। माणिक महल के भीतर तरफ चबूतरा के किनार से भीतर पुनः भोम भर नीचे उतरने पर एक बृहत बगीचा चारों तरफ फिर कर आया है। इस बृहत बगीचा को पार करके भीतर जाने से मध्य में एक बृहत चबूतरा भोम भर ऊंचा शोभायमान है। चबूतरा के मध्य में एक बृहत जल का स्तून जो सीधा ऊपरा ऊपर बारह हजार भोम तक गए हैं और यहाँ से भी आगे जाकर यानी कि ऊपर जाकर बीस भोम ऊपर जाने से बारह हजार बीस भोम तक यह जल का स्तून ऊपर विस्तार होकर के गए हैं, परंतु इसने ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भौम तक तो स्तून सीधा गए हैं। ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भौम के बाद स्तून ने चारों तरफ छज्जा बढ़ाया है और बाहर जो माणिक महल आया है, ये माणिक महल भी ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भौम ऊपर जाने के बाद भीतर तरफ से जल स्तून की तरफ चारों तरफ छज्जा को बढ़ाया। फिर एक भौम ऊपर जाकर जल स्तून और माणिक महल दोनों तरफ से एक आपस में छज्जा बढ़ने से ये स्तून और माणिक महल की छज्जा आपस में मिल गया है। यहाँ से ऊपर ऊपर फिर बीस भौम तक जाने से बारह हजार भौम की ऊंचाई इस तरह से पूरा होता है। नीचे चबूतरा में देखें, बृहद जल स्तून के चारों तरफ चबूतरा में नानाचार्यजन्य पुष्प वाटिका फूलों के बगीचा है। चबूतरा के किनार में बारह हजार थंब लगे हुए हैं, जो थंब ऊपरा ऊपर ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भौम तक अथवा जहाँ तक जल का स्तून और माणिक महल के छज्जा ने आपस में मिल करके एक छत रूप बनाया है, वहाँ तक इन थंबों की ऊंचाई है। इस बारह हजार थंबों में लगे हुए मेहराबों में बारह हजार हिंडोले ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भौम की ऊंचाई से झूलते हैं। यहाँ की हिंडोला की विशेषता ऐसी है, एक ही हिंडोला में श्री राज जी, श्यामा जी के साथ हम बारह हजार सखियाँ एक साथ में बैठ करके झूल सकते हैं और संपूर्ण हिंडोला एक साथ में झूलते हैं। तो इस तरह से समग्र रूप में माणिक पहाड़ की शोभा को देखें तो सबसे पहले हवेलियों की शोभा, फिर वहाँ से भीतर सार रूप में देखें तो माणिक महल की शोभा, उसके भीतर बृहद बगीचा, वो तो जमीन में ही रहता है, फिर मध्य में चबूतरा, चबूतरा के मध्य में जल का स्तून और किनार में थंब अथवा हिंडोलों की शोभा शोभायमान है। ये सब ऊपर ऊपर बारह हजार भौम तक गए हैं। अब ये एक भौम में जो चौदह करोड़ चालीस लाख हवेलियां हैं और ऊपर ऊपर बारह हजार भौम तक है, इन संपूर्ण हवेलियों में से एक हवेली की शोभा देखें तो एक हवेली के भीतर जाने से चारों तरफ बारह हजार महल शोभायमान है और इसके भीतर मध्य में चौक है।
और इन महलों में से एक महल के भीतर जाएं तो जिस तरह से हवेली के अंदर बारह हजार महल है, उसी तरह से एक महल के अंदर चारों तरफ बारह हजार मंदिर है। फिर इन सारे मंदिरों में से एक मंदिर के भीतर जाकर देखें तो मंदिर के चारों तरफ बारह हजार कोठरियां हैं। इस क्रम से देखें तो हवेली के अंदर महल, महल के अंदर मंदिर, मंदिर के अंदर कोठरी, सब अनंत शोभा अथवा अनंत रूप में विद्यमान है। इन सारी शोभाओं को देखते हुए अब हम चलते हैं माणिक पहाड़ के बारह हजार भौम ऊपर चांदनी में। तो चांदनी के मध्य भाग में देखें तो जहाँ पर नीचे भौम में मध्य में जो चबूतरा आया है, उस चबूतरा के सीधा ऊपर चांदनी में, चांदनी की जमीन से भौम भर ऊंचा एक चबूतरा आया है, जिस चबूतरा के ऊपर टापू महल बना हुआ है। और यह चबूतरा के भीतर की शोभा को देखें तो यह भीतर एक कोष्ठ दीवार, कोष्ठ कुंड की तरह आया है, जिसमें बारह हजार भौम नीचे से गया हुआ जल एक बार वहां खोल करके फिर मध्य के स्थान से होकर, जैसे टापू महल यहाँ से बीस भौम ऊपर तक गए, जल का स्थान से जल बीस भौम ऊपर तक जाते हैं, परंतु यहाँ से ऊपर जो जल जाते हैं स्तून के जल में से आधा जल ही यहाँ से ऊपर चांदनी तक, यानी कि टापू महल के चांदनी तक जाता है। अब ये चबूतरा के ऊपर टापू महल की शोभा को देखें तो ये चबूतरा भी बारह हजार पहल के होने से उसमें भी बारह हजार गुर्ज है, और टापू महल के जो शोभा बारह हजार के हारे महलों में आए हैं, मध्य में फिर बैठक बगीचे ये सारा है, और मध्य में जल का स्तून तो है ही। इसके ऊपर ऊपर बीस भौम तक जाने से टापू महल की ऊंचाई बीस भौम इक्कीसवीं चांदनी ऐसा शोभा दिखाई देता है। टापू महल के चांदनी के मध्य भाग में कमर भर ऊंचा चबूतरा है। चबूतरा के चारों कोण में बारह हजार बीस भौम नीचे से आया हुआ बृहत जल का स्तून के जल चार कोण में चार पाइपलाइन अथवा जालीद्वार मार्ग के द्वारा प्रकट हुआ है और चांदनी के संपूर्ण बगीचों को नहरें चहबच्चे फुहारों के रूप में सिंचन करते हुए टापू महल के बारह हजार गुर्ज के चांदनी में बने हुए कुंड में जल उतरता है। और यहाँ से फिर बारह हजार ही झरना के रूप में बीस भोम नीचे जल उतर कर ये टापू महल के चबूतरा के बाहर स्थित तालाब में जल उतरता है। अब यह तालाब कहाँ पर है? ये तालाब को अगर देखें तो माणिक पहाड़ की चबूतरा अथवा एक भौम की शोभा वर्णन करते समय माणिक महल और मध्य के चबूतरा के बीच में नीचे जहाँ बृहद बगीचा है, वह बृहद बगीचा के सीधा ऊपर चांदनी में यह बृहद तालाब है। और यह तालाब से भी बाहर तरफ चारों तरफ देखें तो पहले तो एक भौम ऊंचा एक दीवार आया है और उसके ऊपर दहलान आए हैं। दहलान दो भौम तीसरी चांदनी का है, परंतु यह दहलान प्रथम भौम में तीन दहलान है, चार हार थम्मों के आने से तीन दहलान हुआ और दूसरी भौम में एक दहलान ही है अथवा दूसरी भौम में थम्बों की दो हार ही होने से दहलान एक ही आया है, चारों तरफ फिर करके आया है। यह एक भौम ऊंची दीवाल अथवा उसके ऊपर का ये दो भौम का दहलान जो है, ये किसके ऊपर चांदनी में आया? तो नीचे जमीन के हिसाब से अथवा चबूतरा के हिसाब से देखें तो जहां पर माणिक महल आया है, तो ये माणिक महल के सीधा ऊपर चांदनी में ये चबूतरा अथवा उसके ऊपर दहलान आया है। ये चबूतरा के कारण ही मध्य में जो ताल है, यह ताल में जल एकत्रित हुआ है। तो कुल मिलाकर के कहे तो क्या हुआ, नीचे जमीन में जहां मध्य का चबूतरा था उसके सीधा ऊपर चांदनी में टापू महल, और नीचे जमीन में जहां बृहद बगीचा था उसके सीधा ऊपर चांदनी में बृहद तालाब, नीचे जहां पर माणिक महल आया है जो बारह हजार भौम तक, माणिक महल के सीधा ऊपर चांदनी में यह फिरता दीवाल, जिसे चबूतरा शब्द से भी कहा है, और उसके ऊपर दहलान बना है। ये है ऊपर के टापू महल, तालाब और दहलान की शोभा। अब यहाँ और एक बात है, जैसे कि पहले हमने कहा टापू महल के नीचे जो चबूतरा एक कोष्ठ कुंड की तरह एक बार वहाँ जल प्रकट हुआ था, तो मध्य का स्थान से जल ऊपर टापू महल के चांदनी तक जाते समय आधा ही जल गया था। तो आधा जल क्या हुआ, वही चबूतरा जो बारह हजार पहल में है, प्रत्येक एक पहल के मध्य से वो भीतर से बाहर यानी कि तालाब में एक एक पाइप मार्ग के द्वारा होकर के जल तालाब में प्रकट होता है।
इस हिसाब से देखें तो कितनी जगह से जल आया? आधा जल जो टापू महल के चांदनी में गया था वो बारह हजार झरना के रूप में बीस भोम नीचे उतरकर तालाब में जल आया, और आधा जल वहीं भीतर चबूतरा के भीतर से पाइपलाइन मार्ग के द्वारा होकर के बारह हजार ही पहल से वो बारह हजार पाइप मार्ग से जल तालाब में आया। तो इस तरह से तालाब में जल को एकत्रित किया। अब हमें बारह हजार की बारह हजार हारें हवेलियों के ऊपर चांदनी की शोभा को देखना है। तो नीचे हवेली जिस क्रम से आया है, हवेली के ऊपर चांदनी में उसी क्रम से बगीचा की शोभा शोभायमान है। इस हिसाब से देखें तो जैसे कि भीतर से बाहर क्रम से देखें तो मध्य में टापू महल कहा, उसके बाहर बृहद तालाब कहा, उससे भी बाहर चबूतरा अथवा दहलान कहा। तो यहाँ तक हुआ माणिक महल तक की चांदनी की शोभा। यहाँ से अब बाहर निकल करके देखें तो बाहर चारों तरफ बारह हजार की बारह हजार हारे, चौदह करोड़ चालीस लाख बगीचा हवेलियों के चांदनी में शोभायमान है। अब ये बगीचा है तो बगीचा के साथ में चेह बच्चे हैं, नहरें हैं और फुहारे छूटते हैं, तो ये शोभा है। तो जिस तालाब के बाहर फिरता जो चबूतरा अथवा दीवार की बात हम किए, उसके बाहर तरफ भोम्बर नीचे बगीचा के मध्य में एक एक चेह बच्चा आने से चारों तरफ कितने चेह बच्चे आए हैं? बारह हजार ही चेह बच्चे आए हैं। अब तालाब के जल एक एक हांस के मध्य से एक एक पाइप मार्ग के द्वारा होकर वो दहलान के नीचे जो चबूतरा था उसकी दीवार को पार करके बाहर निकला और एक भोम नीचे उतर करके चांदनी की जो बगीचा के भीतर तरफ एक एक कुंड आया है। ऐसे चारों तरफ कितने कुंड है अथवा तालाब है? बारह हजार तालाब है। तो बारह हजार ही पहल से बारह हजार पाइप मार्ग के द्वारा जल तालाब से बाहर निकलकर भोम भर नीचे उतर करके हवेली के चांदनी के भीतर किनार के कुंड में जल उतरता है। अब उसके बाद जैसे कि कहा चांदनी में पूरा बगीचा बारह हजार की बारह हजार हारे हैं, तो ये बगीचा को नहरें, चेहबच्चे और फुहारे के रूप में जल पूरा परिभ्रमण करते हुए, सिंचन करते हुए बारह हजार की बारह हजार हारे सारे बगीचों को पार करके बिल्कुल बाहर किनार तक जल पहुंचा। और किनार में पहुंचने पर क्या हुआ, जो बारह हजार भौम नीचे से गुर्ज आया था ना, वो गुर्ज की संख्या भी कितने, बारह हजार ही है। तो चांदनी के किनार में जहां पर गुर्ज जा कर के पहुंचा है, वहां पर एक एक गुर्ज के चांदनी में एक एक कुंड बने हैं। तो ऐसे कुंड कितने हुए, बारह हजार कुंड हुए। तो ये संपूर्ण चांदनी के बगीचों को जल सिंचन करते हुए जल बारह हजार कुंड में पहुंच गया। तो ये हुआ जल की बात। अब बाकी एक शोभा चांदनी के शोभा में बगीचा के बीच बीच में जो नहरें चेहबच्चे हैं, वो बृहत चेहबच्चा होने से, जिसे तालाब शब्द के द्वारा बताया है, ये तालाब के चारों तरफ महल आया है। ये प्रसंग पहले ये जवेर की नहर के ये प्रकरण वर्णन किया, वहां पर भी पहले ही मैं संकेत कर चुका हूं कि चौबीस सांस के महल में देखिए, जबीर की नहर में देखिए, चाहे माणिक पहाड़ की ये शोभा में देखिए करके। तो तालाब के चारों तरफ महल आया। चांदनी के जो तालाब के चारों तरफ के महल दो भौम तीसरी चांदनी की ऊंचाई तक जाता है। फिर चार कोण का महल और एक एक भौम ऊपर जाकर उसके ऊपर मेहराब लगते हैं और फिर मेहराब में हिंडोला झूलते हैं। तो इस तरह से देखें तो ये प्रत्येक एक तालाब के ऊपर चार चार हिंडोले झूलते हैं और यही महल को पोल के संज्ञा से भी वर्णन किया है। तो ये समग्र रूप में माणिक पहाड़ की चांदनी की शोभा हुई। फिर भी मैं अगर सार में बताऊं तो इसको चार खंड में ही समझना है। नीचे चबूतरा में देखिए पहले, यहाँ चार खंड है, क्या बारह हजार की बारह हजार आ रही हवेली। उससे भीतर जाइए माणिक महल, उससे भीतर जाइए बृहद बगीचा, उससे भीतर जाइए मध्य में चबूतरा। अब इसके सीधा ऊपर चांदनी में जाइए, मध्य से बाहर तरफ आएंगे तो नीचे जहां मध्य का चबूतरा था उसके ऊपर चांदनी में टापू महल, एक हिस्सा हुआ। नीचे जहां बृहद बगीचा था उसके सीधा ऊपर चांदनी में बृहद तालाब, दूसरा हिस्सा हुआ। नीचे जहां पर माणिक महल था उसके सीधा ऊपर चांदनी में, एक शब्द में कहेंगे तो दहलान। अब दहलान कहने से आपको इतना समझ में आना चाहिए, भौम्बर ऊंचा दीवार के ऊपर दहलान बना है, बस तीसरा हिस्सा हुआ। और नीचे जहां बारह हजार की बारह हजार हारे हवेलियां थे, उसके ऊपर बारह हजार की बारह हजार हारे बगीचा है, बस। तो टापू महल, बृहद तालाब, दहलान और बगीचा, चार खंड इतना ही है। अब बगीचा कहने से नहरें, चेहे बच्चे, फुहारे सब छूटते हैं, ये तो सब तरफ की शोभा है। और यहाँ की शोभा में तालाब के चारों तरफ महल है, जो चौबीस शास्त्र में भी वर्णन हुआ है, जबीर की नहर में भी वर्णन हुआ है। माणिक पहाड़ में ही देखे तो नीचे जमीन की बगीचा में भी यही शोभा वर्णन है। वहाँ पांच बम का है, यहाँ दो बम का है। बस सहज हिसाब से इसको दिल दिमाग में बिठाना होगा। अब ये बारह हजार गुर्ज की चांदनी की कुंड तक तो जल आया, अब यह जल को नीचे जमीन तक उतारना है। माणिक पहाड़ की शोभा तो वर्णन हो गया इतने में। अब बाकी सोलह लाख कोस की लंबाई चौड़ाई चबूतरा को लिया। अब उसके बाहर नीचे जमीन में चारों तरफ बगीचा आया है। कितने बगीचे? बारह हजार की बारह हजार हारे बगीचे। अब गुर्ज के कुंड के जो जल है, प्रत्येक गुर्ज से आधा जल भोम पर भोम उतरते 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 बारह हजार भोम नीचे उतर करके माणिक पहाड़ के चबूतरा के नीचे जमीन में बगीचा के साथ में बारह हजार कुंड आया कि नहीं, ये कुंड में जल पहुंच जाता है। और ये जल फिर नहरें चेहबच्चे रूप होकर के बारह हजार की बारह हजार आरे बगीचों को सिंचन कर बाहर महानद में जल पहुंचता है। अब बाकी आधा जल बारह हजार कुंड में ऊपर ही है। तो ये जल उतरने की शोभा कैसे वर्णन किया? नीचे जमीन में जो बगीचा आया है, बगीचा के साथ में तालाब आया है, उस तालाब में से माणिक पहाड़ के तरफ की प्रथम तालाब, प्रथम हार तालाब, यहाँ पहले तो तालाब में पांच भोम महल तो सब में एक समान रूप से आया है। पांच भोम के बाद चार कोण का चार महल ऊपर ऊपर कितने भोम तक गए? बारह हजार में से एक भोम कम तक गए। और उसमें छत पटी, छत के नीचे देखे तो उसमें जंजीर लग करके वहां पर हिंडोला झूलते हैं नीचे पांच भोम महल के चांदनी तक में। तो कितने ऊंचे हिंडोला है ये? हाँ, तो प्राणनाथ जी चौपाई में वही हिंडोला, भीतर के चबूतरा के हिंडोला और बाहर के ये हिंडोला की शोभा विशेष रूप से वर्णन करेंगे। और नीचे तो हिंडोला हुआ, वो छत के ऊपर क्या हुआ? कुंड बना है और ऊपर गुर्ज के कुंड में जो जल था ना, यहाँ से भोम्बर नीचे ये कुंड में जल उतरता है। तो एक गुर्ज के कुंड से जिस तरह से यहाँ जल उतरता है, ऐसे ही पूरा फिरते बारह हजार है, तो बारह हजार ही झरना के रूप में एक भोम नीचे जल उतरा। फिर नीचे जमीन में आइए, माणिक पहाड़ के तरफ से दूसरा तालाब, पहला तालाब से तो महल ऊपर ले जा करके बारह हजार में एक भोम कम तक ले गए। दूसरे तालाब पांच भोम तक तो सीधा महल है। फिर उसके बाद चार कोण का महल ऊपर ऊपर बारह हजार में से दो भोम कम तक गया। उसी तरह से छत पटी नीचे उसी तरह से हिंडोला है और ऊपर कुंड बन करके फिर एक भोम नीचे जल उतरता है। इस तरह से नीचे जमीन में भी बारह हजार तालाब है और भोम भी ऊपर ऊपर बारह हजार ही भोम है। इसलिए जैसे जैसे तालाब का क्रम बाहर निकलता जाएगा वैसे वैसे महल घटता घटता जाएगा। ऐसे ऐसे जल उतरते उतरते बारह हजार ही तालाब तक पहुंचते समय बारह हजार भोम नीचे जल आकर के नीचे जमीन के बगीचा से जो सिंचन करते हुए गया हुआ जल ऊपर से भोम पर भोम उतरते उतरते आया हुआ जल साथ में मिल करके फिर महानद में पहुंचता है। और ये महानद के ईशान कोण में से यह जल दो भाग में विभाजन होकर आधा जल इधर पूर्व से होते हुए दक्षिण तरफ और आधा जल फिर उत्तर से पश्चिम होते हुए दक्षिण तरफ होकर फिर दोनों तरफ के जल आपस में मिलकर के नहर के द्वारा सीधा आगे वन की नहर में प्रवेश करते हैं। तो ये है समग्र रूप में माणिक पहाड़ की एक झलक शोभा। और बाकी इकतीस पहल में तो जैसे पहले ही कहा, बड़ोवन, मधुबन और महावन ये सीढ़ीवत रूप से आया है। जहाँ भी जाता है बड़ोवन से दो गुना ऊंचा विस्तार मधुबन का, मधुबन से दो गुना ऊंचा विस्तार महावन का। तो माणिक पहाड़ में भी यही शोभा है। तो चर्चनी में जो हमने अध्ययन किया है, चिंतन किया है, उसी के आधार पर सार रूप ये बात हुई। ये तो एक झलक माणिक पहाड़ की प्रसंग आने पर ये शोभा को चिंतन किया गया, परंतु चौपाई में यहाँ एक ही बार ये सारी बातें नहीं आया है, है तो सारा वाणी के आधार पर है। अब यहाँ चौपाई में विशेष करके माणिक पहाड़ के हिंडलों की शोभा को विशेष वर्णन कराएंगे। वो हिंडोला जैसे कि कहा वैसे तो सब महल के अंदर तो है ही, मुख्य रूप में माणिक पहाड़ में बड़े हिंडोले कहने से दो जगह को विशेष रूप से पकड़ना है। कहाँ? मध्य में जो बृहद जल स्तून के बाहर चबूतरा के किनार में ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी भोम वाले ये हिंडोला, और माणिक पहाड़ के बाहर जो जल भोम पर भोम उतरने वाले जो कुंड के नीचे लगा हुआ हिंडोला है ना, ये हिंडोला, इसको समझना होगा। इस तरह से एक झलक ये माणिक पहाड़ की शोभा वर्णन है। तो अभी का तो समय पूरा होके निकल गया है, अगले बैठक में ये चौपाई के द्वारा चिंतन करेंगे, लेकिन इस शोभा को दिल दिमाग में बनाए रखिए। तो अभी के लिए तेईस नंबर प्रकरण का ही चौपाई दोहरा करके विश्राम करेंगे। अगले सत्र में माणिक पहाड़ चौपाई के द्वारा चिंतन करते हैं। कई नहरें जाहिर चली, कई पहाड़ों के माहे, नहरें पहाड़ों या सागरों, शोभा क्यों कहूँ इन जुआए, शोभा क्यों कहूँ इन जुआए। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।